Hello everyone, welcome to Utkarsh. आज के इस वीडियो में हम जानेंगे एब्रीविएशंस के बारे में। क्या होता है एब्रीविएशंस? हमने पहली बार सुना और इतनी डिफिकल्ट लग रही है इसकी स्पेलिंग, बट ये इतनी डिफिकल्ट नहीं है और ये आपके लिए बहुत इजी भी है। कैसे? एब्रीविएशंस का मतलब होता है जो बड़े-बड़े वर्ड्स हैं उनको छोटा शॉर्ट फॉर्म में करना। हाँ, यही तो जो आज हम डेली लाइफ में यूज़ करते हैं। हम कोई भी स्लैंग यूज़ करते हैं या बड़ा सा ना बोल के हम क्या कर देते हैं, उसका शॉर्ट फॉर्म यूज़ ले लेते हैं। तो वो सारी चीज़ें हम आज के इस वीडियो में देखेंगे। एब्रीविएशंस हमारे ग्रामर का एक पार्ट है। चलो स्टार्ट करते हैं उसकी डेफिनेशन से। फर्स्ट ऑफ ऑल डेफिनेशन क्या है इसकी वो देखेंगे हम अब। एब्रीविएशंस क्या है इसकी definition? Abbreviation is a shortened form of a written word or phrase used in place of the whole word or phrase. क्या समझ में आया इसमें कि जो अब्रीविएशन है वो क्या है, शॉर्ट फॉर्म है, छोटा है पार्ट उसका, किसका, जो होल वर्ड है यानी बहुत बड़ा वर्ड है उसको हम क्या करते हैं, छोटे तरीके से जब लिखते हैं। लिखा है, क्या लिखा है, रिटन वर्ड, राइट, या फ्रेज, तो छोटा फॉर्म उसको हम क्या कहेंगे, अब्रीविएशन कहेंगे। ये हमें समझ में आ गया। बट नाउ कैसे होते हैं, कहाँ कहाँ यूज होते हैं, वो सब हम अभी देखेंगे इसके एग्जाम्पल्स में। और एग्जाम्पल स्टार्ट करेंगे हम किससे, हमारे सब्जेक्ट से, यानी किससे, ग्रामर से। हमारा सब्जेक्ट ग्रामर क्या है, इसमें एब्रीविएशंस यूज होते हैं, कभी नोटिस ही नहीं किया होगा आपने। चलिए देखते हैं। A D J and full stop लगाया हुआ है। What it is mean, क्या मतलब है इसका, एडजेक्टिव। हम बार बार ही एडजेक्टिव ना लिख के उसको शॉर्ट फॉर्म में जब ए डी जे लिखते हैं तो वो क्या होता है, वो हो जाता है अब्रीविएशन। किसका, एडजेक्टिव का। उसी तरीके से एडवर्ब है, तो स्टार्टिंग में हमने यहाँ पे ए डी जे से ए डी जे इसका बन गया, एडवर्ब में ए डी वी है इसलिए एडवर्ब का ए डी वी बन गया। Next noun and the first letter क्या है इसका, एन है, ये इसका अब्रीविएशन बन गया। और वर्ब का वी है तो ये इसका अब्रीविएशन हो गया। दैट मीन्स कहीं ना कहीं जो वर्ड के फर्स्ट लेटर है हम उन्हीं से बनाते हैं एब्रीविएशंस। ओके, चलिए और देखते हैं। ये तो हो गया हमारा ग्रामर वाला पार्ट। नेक्स्ट क्या है हमारे लिए, नेक्स्ट है हिस्ट्री से रिलेटेड। यस, मैं तो इतनी बड़ी हुई तब मुझे पता चला एडी और बीसी का फुल फॉर्म क्या होता है। हिस्ट्री में हमने बहुत बार जब हम कोई भी, अ, ईयर लर्न करते हैं तो उसके आगे आता है, क्या आता है, एडी या बीसी, बट उसका फुल फॉर्म क्या होता है ये तो हमने जाना ही नहीं कभी। सो एडी मीन्स, एडी का क्या मतलब होता है, एनो डोमिनी। क्या होता है, एनो डोमिनी। हाँ, ये बट इसका यूज क्या है, क्या मतलब बताता है ये एडी? एडी का मतलब होता है after the birth of Jesus, यानी जीसस के बर्थ के बाद का जो टाइम है उनको हम कहते हैं एडी से। ओके, एंड नेक्स्ट क्या है? बीसी। बीसी मतलब क्या होता है? बिफोर क्राइस्ट, यानी before the birth of Jesus, यानी जीसस के बर्थ से पहले, जीसस का जब जन्म हुआ उससे पहले का टाइम है, उसको हम रिप्रेजेंट करने के लिए हिस्ट्री में बीसी यूज लेते हैं। एडी बीसी क्लियर हुआ आपको? चलिए और देखते हैं हम अब क्या है नेक्स्ट। पीपल एंड प्रोफेशन, यानी बहुत सारे ऐसे प्रोफेशन होते हैं जिनको हम लोग शॉर्ट में, अब टीचर को तो हम शॉर्ट में नहीं लिखते हैं, लेकिन आपने यूजुअली देखा होगा डॉक्टर के लिए, डॉक्टर को हम बार बार डॉक्टर ना लिख के क्या लिख देते हैं, डी आर यूज किया जाता है, राइट। उसी तरीके से जूनियर और सीनियर होता है, तो जूनियर के लिए हम क्या यूज लेते हैं, जे आर. सो, ये इस तरीके से प्रोफेशन से रिलेटेड भी चीजें हैं। डॉक्टर के लिए लेते हैं डी आर, हमने बहुत बार देखा है इसको। ओके, इसमें डी कैपिटल रहता है, ये ध्यान रखना जरूरी है हमारे लिए। नेक्स्ट क्या है? Next is measurement, that means it belongs to maths. सारा मैथ्स में जो भी हम नाप तोल और सारी चीजें यूज लेते हैं वो किस में आएगा, इस मेजरमेंट वाले पार्ट में आएगा। हमने यूज लिया है, हम हर बारी उन, उनका यूनिट बताने के लिए क्या करते हैं, कभी लिखते हैं सी एम, कभी लिखते हैं सिर्फ एम टी, कभी के एम, बट इनका फुल फॉर्म भी जानना हमारे लिए जरूरी है। एब्रीविएशन में यही तो है। क्या है देखते हैं, I N. ऐसे तो I N मतलब इन हो गया, बट I N के बाद में जब हमने फुल स्टॉप लगा दिया है तो उसका फुल फॉर्म क्या है, वो इंच है। इंच से बना है I N, और जैसा रिप्रेजेंट कर रहा है इसके दो जो फर्स्ट लेटर्स है I N, उनसे बना है ये। नेक्स्ट क्या है, एफ टी। अब इसमें तो ये फर्स्ट टू लेटर्स नहीं है, लेकिन ये फर्स्ट और लास्ट लेटर से मिलके बना है। फुट को एफ टी से रिप्रेजेंट किया जाता है। Okay, next is yard. Yard में भी वाई एंड डी, जो फर्स्ट और लास्ट लेटर है उससे बना है Y D, and Y D यानी यार्ड। नेक्स्ट टी एस पी, क्या होता है T T S P? Teaspoon होता है, T S P tea spoon. तो टी का टी आ गया और स्पून का एस पी आ गया, दैट मीन्स टी एस पी। जैसे हमने बहुत बारी कुकरी शोज में देखा है, क्या वन टी स्पून ये लीजिए, तो उसमें लिखा हुआ जब रिटर्न फॉर्म में आता है तो वन टी एस पी लिखा आता है और फुल स्टॉप होता है, वही तो है ये। नेक्स्ट क्या है, M M. What is M M? M M maths में लिखते हैं, आंसर्स में जब हम नहीं लिखते हैं तो नंबर कट जाते हैं, बट इसका फुल फॉर्म क्या है, millimetre. And then K G, K G मतलब किलोग्राम, राइट। हम लोग सब्जी लेने जाते हैं तब हम लोग यूज करते हैं, जब वो टाइप करते हैं और हमको बिल देते हैं उसमें वन किलोग्राम पूरा ना लिख के क्या आता है, वन K G, that means K G means kilogram. Okay, चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम अब।
ग्रुप्स यानी समूह, यानी बहुत सारे लोग जब एक साथ में होते हैं तो उनका भी बनता है क्या एब्रीविएशंस। देखते हैं क्या है एसोसिएशन। एसोसिएशन का शॉर्ट में क्या है? A S S N full stop. Association को किस तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे? A S S N full stop. Next क्या है? कॉर्पोरेशन। कॉर्पोरेशन बहुत बार आपने सारी जो प्राइवेट कंपनीज हैं उनके पीछे ये दिखा होगा सी ओ आर पी, उनके नाम जो लिखा हुआ होता है उसके पीछे C O R P full stop. वो कॉर्पोरेशन, कॉर्पोरेशन बड़ा बड़ा यूज ना करके शॉर्टली यूज करते हैं। क्या एब्रीविएशन यूज करते हैं? C O R P full stop. Department भी है, जैसे शॉप्स पे लिखा हुआ होता है डिपार्टमेंटल स्टोर लिखा होता है, लेकिन वहां पे पूरा डिपार्टमेंटल स्टोर ना लिख के कैसे लिखते हैं? D E P T full stop. इस तरीके से शॉर्टली यूज किया जाता है। ये टाइम भी सेव करता है और हमें हिंट मिल जाता है कि ये किससे रिलेटेड है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम अब क्या है नेक्स्ट, अदर कॉमन एब्रीविएशंस। ये सब मैंने आपको ग्रुप्स में बता दिए, हिस्ट्री से रिलेटेड, ग्रामर से रिलेटेड, मैथ्स से रिलेटेड, ये सारा हमने देख लिया। अभी जो मिक्स में है सारे मिसलेनियस है, काफी सारे हैं, वो देखते हैं। जैसे हम लोगों के घर पे जब आती है क्या डाक पोस्ट आती है तो उस पर क्या लिखा होता है, कई बार हमने देखा है इस तरीके से लिखा हुआ होता है, बट वी नेवर नो, हमें पता ही नहीं होता है कि इसका मतलब क्या है। इसका मतलब क्या होता है? केयर ऑफ। जैसे कोई रेंट पे रह रहा है, किसी के घर पे रेंट पे रह रहा है, तो वो डॉटर ऑफ या सन ऑफ वगैरह यूज नहीं करते हैं, वहां वो क्या करते हैं? C slash O, that means care of का यूज लिया जाता है। Next is G M T, and I hope ये पता होगा, और नहीं पता है तो याद कर लीजिए क्या है जी एम टी का मतलब। ग्रीनविच मीन टाइम। क्या है? ग्रीनविच मीन टाइम। नेक्स्ट क्या है? वर्सेस। ये हमने मैचेस में बहुत देखा है। आज क्रिकेट का मैच है तो किसका किसका है, तो हम नाम लेते हैं। जब इंडिया वर्सेस पाकिस्तान, तो हम वहां पे यूज करते हैं ये वी एस डॉट, ये यूज करते हैं, इसको हम वर्सेस बोलते हैं। समझ में आ रहा है? चलिए नेक्स्ट क्या है? वी आई पी। ये भी हमने कई बार सीट्स रिजर्व्ड होती हैं वहां पे देखा है वीआईपी। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? इसका फुल फॉर्म होता है वेरी इंपॉर्टेंट पर्सन, इसीलिए तो रिजर्व करके रखी हुई है उनके लिए। नेक्स्ट इज एटीएम। बहुत बार सुना है हमने एटीएम, घर में रोज का होता है, एटीएम से इतने रुपए निकलवा लीजिए, ये करना है, एटीएम जाना है, बट एटीएम का फुल फॉर्म जानना भी तो जरूरी है। एटीएम का फुल फॉर्म होता है ऑटोमेटेड टेलर मशीन। सो हम पूरा नहीं बोलते हैं इतना बड़ा ऑटोमेटेड टेलर मशीन ना बोल के हम बोलते हैं एटीएम। नेक्स्ट एसएमएस। अभी एसएमएस का बहुत प्रचलन है, हर कोई टेक्स्ट करता है, एसएमएस भेजते हैं एक दूसरे के, लेकिन फुल फॉर्म पता है क्या आपको? क्या है full form?
शॉर्ट मैसेजिंग सर्विसेज, यानी जो मैसेज है उसको शॉर्टली भेजना है, हमने उसको भी छोटा कर दिया है और क्या कर दिया है, एसएमएस कह दिया है। जो ऑलरेडी खुद क्या है, शॉर्ट मैसेजिंग सर्विस है, उसको हम और छोटा करके बोलते हैं SMS। Next is A N O N full stop. क्या होता है ये? ये होता है अनोनिमस। इसके लिए हम क्या लेते हैं, A N O N full stop. ये जाने हमने बहुत सारे नए एब्रीविएशंस। अब जानते हैं हम नेक्स्ट सोशल मीडिया से रिलेटेड। हाँ, अभी बहुत ज़्यादा यूज़ में यही आता है। हम सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा ऐसे देखते हैं एब्रीविएशंस और सोच में पड़ जाते हैं इसका फुल फॉर्म क्या है, ये यहाँ पे क्यों भेजा है, किसी ने हमें जब ये भेजा है तो वो क्या कहना चाहता है। यही सारे हम यहाँ देख रहे हैं। जैसे है एडी, एडी लिखा हुआ आता है। अभी एडी का मतलब क्या है, ऑसम डूड। और नेक्स्ट क्या है, A F A I K. A F A I K मतलब as far as I know, that means जितना मुझे पता है। तो हम इतना बड़ा नहीं लिखेंगे जितना मुझे पता है, उसको हम शॉर्ट में क्या लिख देते हैं, एब्रीविएशन फॉर्म में A F A I K. Next is C U L. अब C U L, what does it mean? इसका मतलब क्या होता है, सी यू लेटर. इतना बड़ा है, इतना बड़ा भी नहीं है, बट हम हर चीज का शॉर्ट करना इजी समझते हैं। C U L that means see you later, आपसे बाद में मिलते हैं। एंड नेक्स्ट क्या है, सी डब्ल्यू वाई एल, इसका मतलब है चैट विद यू लेटर. तो C U L call you later, C W Y L that means chat with you later. Next is L O L, और ये बहुत ही ज़्यादा यूज में लिया जाता है। जोक्स जब क्रैक करते हैं तो नेक्स्ट जो हमारा रिस्पॉन्स आता है वो होता है एल ओ एल, और इसका फुल फॉर्म नहीं पता था तो अभी पता चल जाएगा। एल ओ एल का मतलब होता है laugh out loud. And next क्या है, N P. N P no problem, no problem के लिए भी एन पी यूज लिया जाता है। Next is R O F L, ये भी जोक्स जब क्रैक होते हैं तो एब्रिविएशन यूज ली जाती है और इसका मतलब क्या होता है, rolling on the floor laughing, that means मैं क्या कर रहा हूं, लोटपोट होके हंस रहा हूं। सो, आज हमने देखे बहुत सारे एब्रीविएशंस, ग्रामर से रिलेटेड, हिस्ट्री से रिलेटेड, मैथ्स से रिलेटेड और भी बहुत सारे सोशल मीडिया पे जो आजकल बहुत ट्रेंडिंग है वो भी देखे। जैसे हमारा ऐप ट्रेंडिंग चल रहा है, नंबर वन ऐप बन चुका है Utkarsh app. Like and subscribe जरूर से करिएगा एंड बेल टडाज। इससे पहले मैं जाऊं उससे पहले लास्ट एब्रीविएशन आपके लिए है और आप उसको सर्च करिएगा इसका मतलब क्या है। Thank you.